बकसानगा थाना छेतर के नाथ घाट पर नहाने के दोरान गंगा में डूबने से एक युवक की मोत हो गई इसकी सुचना परिजनों के मिली तो परिजनों में कोहराम मच गया काफी मसकत के बाद नीजी गोता खुरों ने युवक का सो गंगा से निकाला मिली जनकारी के अनुसार जीले के धनसोई थाना छेतर के बनी गाउं के दो सगे भाई अपने दोस्तों के जाद गंगा घाट पर नहाने आये थे इसी दोरान छोटे भाई घरे पानी में डूबने लगा देखते हैं वहां से सभी दोस्त पानी से निकल कर भागने लगे वहीं छोटे भाई को डूबते देख बड़े भाई से उसकी जान बचाने के लिए उस घाट की तरफ उसे फेक दिया लेकिन खुद गहरे पानी में जा डूब गया दोनों भाई बकसर में ही रहकर पढ़ाई करते थे जो दोस्तों की कहाने पर गंगा घाट पर नहाने के पहुँचे थे वहीं इस घटना के बाद लोगों में काफी अकरोज देखने को मिला उपस्तित लोगों ने पुलिस परसासन के मुर्दाबाद के नारे भी लगाएं वहीं घटना को देखते हुए SDM ने कहा कि धाई बजे की योग की डूबने से मौत हुई थी लेकिन परिजन सबा तिन बजे फोन किये इसी पीछ गुताखोरों को लाकर यहां से सो निकाला गया और राजपूर के अंचर अधिकारी को ततकालिन मुआबजे की राज़ी भुकतान करने के आदेश भी दिय अधिया गया है राजपूर का बच्चा है वन्नी का और वो नहांने आया था करीब नहीं बज़े के आसपास बिल्बा था लोगना नोकली भुजने कोशिश कर रहे थे लेकिन पिर अमनों को सुचित यह तीन सबाटीन में तो हम लोगों ने पुता खोर बुलाया और उसको बच्चे को साड़े चार बजे अंतिम रूप से निकाला जा सका है और मुआपजा दिया जा रहा है अभी राजपूर अंचला दिखारी वहां से लखे आ रहे हैं उसको मुआपजा भी दिया यह लड़का राजपूर प्रखंड ग्राम पंचाईत बन्नी के पैक मार के घर का लड़का है और यह लड़का नाथवबा मंदिर के पास आया था अस्डान करने साइद लोग बता रहे हैं तो वहां पर पानी में नहाते समय और गंगाज की पानी के चकोश हो दूब गया दूबने के बाद हमको पता चला मैं अधा घंटा बाद आया आने के ब किया बेवास्ता उपलबंद हुआ और होने के बाद इसमें जाल जो है परसासन के तरफ से वो जाल फाटा हुआ है दो जाल है जिसमें एक जाल फाटा हुआ है वहीं जाल सजुराने में मुख मांग क्या है मुख्य मांग है कि इस घाट पर इसी घाट पर नहीं बॉक्सर का मुख्य दो घाट है नात्वबा घाट और अम्रेखा घाट जहां 24 घंटा गुताखोर का विवस्तार आना चाहिए मेरा नाम राजाराम यादो पड़ेगा भूर्वचातर नेता बॉक्सर मैं डाक्टर मनोज गुमारियादो परदेश महासची हूँ दुक्तांत्री जनता दल बिहार के तरब से उरे बिहार वासियों को दसहरा दिपावली पर हार्दिक सुबकामना है साथी बक्सा तिला के हर नागरिकों को भी मुबारक बाद है और सुहार दिपावली में दुरुगा पूजा में दिपावली में अमन्चेन अस्थापित करने के लिए मयफीन करता हूँ दसहरा एम दिपावली के सुब असर पर मेरे तरब से लोगतांतिक जनता अदल के बैवसाई संके अध्यक्स के तरब से बन्यासिंग यादव के तरब से जिलाबासियों को सुबकामना है सागर करता है